हेलो एवरीवन, आज हम लोग बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं। आप इस वीडियो में अगर आ गए हैं तो मैं आपको पूरा सेटिस्फेक्शन दूंगी कि आपको ये क्रीम लेना है या फिर नहीं, और ये सच में कैसा वर्क करता है और इसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, एलर्जीज और किस स्किन टाइप के लिए बेस्ट है। फिर मैं ये भी बताऊंगी कि इसको यूज़ कैसे करना है और किस टाइम इसे यूज़ करना है। ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। इसके नुकसान फ़ायदे स्पेशली इसके बारे में भी जानने वाले हैं, इसका इंग्रेडिएंट क्या है और इस क्रीम का क्लेम क्या है, ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। और मुझे ना लगता है कि ये वाला वीडियो जो है, रिव्यू वीडियो, ये बहुत ही स्पेशल वीडियो होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो के लिए मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैम प्लीज़ इस वाले टॉपिक पे वीडियो बनाइए, मुझे इस क्रीम का रिव्यू चाहिए, इसका रिव्यू करती हूँ। बट मुझे थोड़ा टाइम इसलिए लग गया क्योंकि आप लोग को तो पता ही है, अगर आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं तो आपको पता होगा कि मैं कभी भी किसी भी फेस पे लगाने वाले, स्किन पे लगाने वाली चीज़ों को पहले अपने ऊपर यूज़ करती हूँ, then फिर मैं उसका रिव्यू देती हूँ, ताकि मैं आपको गलत चीज़ सजेस्ट ना करूँ। तो इसलिए मैंने इसको थोड़ा रिव्यू करने में टाइम लगा दिया और इसको यूज़ करने के बाद, यानी कि चार महीने इसे यूज़ करने के बाद मैंने इसका रिव्यू बनाने का सोचा है। और अभी मैं रिज़ल्ट के साथ यहाँ पे हूँ कि मुझे कैसा ये मेरी स्किन पे वर्क किया है। और मैं ही नहीं, मेरे घर में एक पर्सन और हैं जिनके लिए मैंने ये सजेस्ट किया और उन्होंने भी यूज़ किया है। तो आ, मेरी भी स्किन स्किन टाइप जो है वो सेंसिटिव है और उनकी स्किन टाइप जो है वो नॉर्मल है। तो दोनों का रिजल्ट मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। सो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इस क्रीम के बारे में। तो ये क्रीम का नाम जो है वो है मेडिसेलिक क्रीम, और मतलब कि इसे मलहम भी कह सकते हो आप। ट्वेंटी ग्राम का आता है और ऑइंटमेंट इसमें नीचे मेंशन किया हुआ है। टॉर्क नाम की कंपनी बनाती है। One fifty rupees, but definitely आपको अगर अच्छे स्टोर पे आप जाते हो तो आपको ऑफ मिल जाता है। सेल्फ लाइफ लाइफ इसकी टू इयर्स की है, 2022 में बना है, 2024 में ये एक्सपायर हो जाएगा। और और सारी चीज़ें भी आपको डिटेल में दिख रही होंगी क्योंकि मैंने एकदम जूम करके दिखाया है आपको सारी चीज़ें। फिर अगर हम बात कर लें इसके पैकेजिंग की, तो यही कार्डबोर्ड के डब्बे में आता है और मेडिकल स्टोर पे ये मिलता है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि क्या क्या चीज़ें इसमें मिलाई गई हैं। उसमें से बात करें सैलिसिलिक एसिड की, जो कि इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में यूज़ किया गया है, यही इसका की इंग्रेडिएंट है। तो इसका वर्क होता है कि ये हमारी स्किन से rashes, dark spots, deep pigmentations को ख़त्म करता है और हमारी स्किन की रंगत को साफ करने में मदद करता है। तो सैलिसिलिक एसिड का तो यही काम होता है और जो इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल किया गया है। बाकी का जो इंग्रेडिएंट है वो थोड़ा थोड़ा यूज़ किया गया है, तो वो उतना इम्पॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी अगर आप चाहें तो सर्च करके उसके बारे में भी पढ़ सकते हैं। इसके इंडिकेशंस की, तो इसमें लिखा हुआ है कि एक्जिमा, नैपकिन रैशेज, यानी कि पीरियड के टाइम में जो रैशेज हो जाते हैं, वो वाले रैशेस को ख़त्म करने में, अनट्रीटेड फंगल या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शंस पे ये काम करता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि कहीं भी अगर स्किन को फेयर करने या फिर रंगत को साफ़ करने, ये सारी चीज़ें यहाँ पर कहीं भी मेंशन नहीं की गई है। बट अगर हम इस पैकेजिंग को देखते हैं तो इस पे फेस का पैकेजिंग है, जिसकी वजह से हम लोग इसे परचेज करते हैं कि ये फेयर स्किन करेगा, ऐसे ही स्किन को क्लियर कर देगा, क्रिस्टल क्लियर। तो ये हमारी स्किन पे बहुत ही अच्छा वर्क किया। मेरी सेंसिटिव स्किन है, मेरी बहन जो कि सेकंड पर्सन है जो कि यूज़ कर रही हैं, उनकी स्किन नॉर्मल स्किन है और दोनों ही स्किन पे बहुत ही अच्छा वर्क किया है। अगर आप गोरे होने के लिए यूज़ कर रहे हो या फिर अपनी स्किन पे यूज़ कर रहे हो, डिपिगमेंटेशन या फिर छाइयों के लिए यूज़ कर रहे हो, तो इसको यूज़ करने से पहले कुछ इंस्ट्रक्शंस आपको फॉलो करने चाहिए जो कि मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। तो ध्यान से सुनिए, इस इंस्ट्रक्शंस के साथ इस क्रीम को यूज़ करोगे तो शायद आपको एलर्जी या फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो सबसे पहले तो हम यूजेज ही बता देते हैं आपको। इसको यूज़ करना है आपको नाइट टाइम में। फेस को आपको वॉश कर लेना है और उसके बाद वॉश करने के बाद अगर आप छाइयों पे यूज़ कर रहे हैं बस, तो आप उन एरियाज़ पे लगा लीजिए और फिर आप सो जाइए। को इस्तेमाल करने के बाद गर्म चीज़ों का इस्तेमाल ना करें, जैसे कि आप रोटी बनाना या फिर आ, मतलब आग के पास बैठे हो तो उससे आपकी स्किन गर्म होगी तो शायद ये कुछ प्रॉब्लम कर सकता है। वैसे तो करता नहीं है लेकिन फिर भी समटाइम्स कर सकता है। अब अगर आप इसे लगा करके सो जाते हो तो ये आपकी स्किन पे ओवरनाइट बहुत ही अच्छा वर्क करेगा और अच्छे से काम करेगा। और सुबह में आपको फेस को वॉश कर लेना है, तब जाके धूप में जाना है। इस बात को आपको खास ध्यान देना है। तो इसलिए आपको धूप में नहीं निकलना है, इसीलिए इसको डे टाइम में तो बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। और अगर आप नाइट टाइम में यूज़ कर रहे हो तो धूप में जाने से पहले इसको वॉश कर लेना है। और फिर अगर हम बात करें कि इसके साथ ना एक सोप भी आता है इसी कंपनी का, इसी नाम के साथ मेडिसेलिक ऑइंटमेंट सोप, तो उसके बारे में भी अगर आपको रिव्यू चाहिए होगा तो आप बताइएगा, मैं उसका भी रिव्यू दे दूंगी और उसकी प्राइस और सारी चीज़ें डिटेल में बता दूंगी कि इसके नुकसान क्या है। तो नुकसान समटाइम्स मुझे तो नहीं पता क्योंकि हम दोनों ने यूज़ किया और हमें उतना कुछ प्रॉब्लम हुआ नहीं है, बट फिर भी सबकी स्किन डिफरेंट होती है और सबकी स्किन पे अलग अलग वर्क करता है कोई भी चीज़। तो इसलिए मैं आपसे कहूँगी कि आप अपने रिस्क पे इसे यूज़ करें, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा भी कहते हैं कि ये सारे क्रीम्स जो होते हैं वो आपकी स्किन को काला करने लगते हैं गोरा करने की बजाय, और आपकी स्किन को प्रॉब्लम्स दे देते हैं, जैसे कि रेड कलर का रेडनेस आ जाएगा आपकी स्किन पे, स्किन पतली हो जाएगी। तो स्किन पतली तो होती है इन क्रीम्स को यूज़ करने के बाद, तो बहुत दिनों तक एडिक्टेड नहीं होना चाहिए इस क्रीम का। आप कुछ टाइम यूज़ करो और उसके बाद जब अच्छा रिजल्ट आपको मिल जाए फिर आपको इसको यूजेज छोड़ देना चाहिए, फिर आप समटाइम्स बाद में फिर कर सकते हो। तो ऐसे रहना चाहिए, आप खुद डिसाइड करिए क्योंकि मैंने सब कुछ बता दिया आपको।
बाकी के जो बातें सुनने को मिलती हैं कि स्किन काली हो जाएगी, प्रॉब्लम हो जाएगा, रैशेज हो जाएंगे, पिंपल्स हो जाएंगे, तो ये सारे प्रॉब्लम शायद होगा कि नहीं होगा मुझे नहीं पता, बट हम लोगों पे ऐसा कुछ नहीं हुआ था और अभी तक तो कुछ भी नहीं हुआ है टचवुड। तो हमें तो अच्छा लगा और इसका रिजल्ट मुझे काफ़ी अच्छा लगा, क्योंकि स्किन को साफ करने के लिए, डेड स्किन को निकालने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है चीज़ों की। तो स्किन टाइप्स जान लेते हैं, सारे स्किन टाइप्स इसे यूज़ कर सकते हैं, बशर्ते बहुत ही ज़्यादा अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो आप यूज़ ना करें, मुझे ऐसा लगता है, बट फिर भी अगर आप यूज़ करते हो तो आप अपने रिस्क पे यूज़ करो। तो ये था हमारा आज का रिव्यू मेडिसेलिक ऑइंटमेंट क्रीम का, जो कि मैंने अपने सारी चीज़ें बता दी हैं, जो जो चीज़ें मैं जानती थी, मुझे जानकारी थी। बट अगर कोई चीज़ छूट गई है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं डेफिनेटली रिप्लाई कर दूंगी। अगर आपको इसके सोप का भी रिव्यू चाहिए तो आप उसके लिए भी कमेंट करिएगा, बट डेफिनेटली उस पर भी वीडियो बनाऊंगी। अगर किसी अन्य किसी क्रीम का रिव्यू चाहिए होगा उसके लिए भी। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।